जय हिंद। एक और दिन बीता, back to back back to back IPOs लग रहे हैं। इसका फंड उसमें अनब्लॉक होगा नहीं होगा, तो लगाऊं या नहीं लगाऊं। छोटे छोटे IPO आ रहे हैं, 5 करोड़ 10 करोड़ ले रहे हैं, क्योंकि एसएमई तो है ही है। बट प्रॉब्लम ये आ रही है उस 10 करोड़ में से भी कितने लोगों को मिलेगा, कितने लोगों को नहीं मिलेगा। ब्लॉक अनब्लॉक का गेम ज्यादा हो गया तो बट लगाना तो हमारा कर्तव्य है, और मेरा कर्तव्य है वीडियो बनाना, समझाना, एनालिसिस करना कि लगाना या नहीं लगाना। क्यों? क्योंकि सारे IPO नहीं लगाने हैं। वीडियो में आगे प्रोसीड करने से पहले मैं सॉरी बोलता हूं, मुझे कोल्ड हो रहा है तो हो सकता है थोड़ा सा मेरी आवाज वैसी लगे आपको, बट थोड़ा सा बियर कर लेना। मैंने सोचा यार देखो मौका है तो हम लोग एनालिसिस तो जरूर करेंगे, लर्निंग नहीं छूटनी चाहिए। Hi everyone, my name is Vibhor Varshney, I am a SEBI registered research analyst. अब आया है एक और सिग्नोरिया करके IPO, SME IPO है, बहुत ही छोटा IPO है। लगाना है नहीं लगाना, और लगाना है तो कितने लिस्टिंग गेन हो सकते हैं, उससे भी बड़ी चीज क्या अपॉर्चुनिटी कॉस्ट क्या है। मतलब अगर इसमें नहीं लगाता हूं तो क्या दूसरे IPO में लगा सकता हूं, उसमें ज्यादा बेटर गेन्स हो सकते हैं, या अलॉटमेंट की प्रोबेबिलिटी ज्यादा है। ये सब हम लोग आज देखने वाले हैं। Without wasting time deep dive करते हैं अपने एनालिसिस में। But yes, before moving ahead, अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या न्यू यूजर हो, ये पॉपुलर व्हीकल्स का IPO भी डाल दिया है, प्रथम ईपीसी भी डाल दिया, फिर ये टेक्सटाइल से रिलेटेड स्टॉक डाला था, कोराफाइन, गोपाल स्नैक्स भी डाल दिया है, सब कुछ देख लेना। अगर एक बार टेबल की तरफ नजर मारते हैं तो जैसे कि आज 11 तारीख की बात करूं, कोरा क्लोज हो गया, श्रीकारनी क्लोज हो गया, पुणे ई स्टॉक एक दिन बचा हुआ है, प्रथम ईपीसी ओपन हो गया, देख लेना, रॉयल सेंस ओपन होगा, मैं इसका 1 मिनट शॉर्ट्स या वीडियो डाल दूंगा। तो अब बारी आती है सिग्नोरिया की। हम आज एनालिसिस करने वाले हैं सिग्नोरिया क्रिएशंस के। चलते हैं बिजनेस मॉडल पे विदाउट वेस्टिंग टाइम, क्योंकि तबीयत भी डाउन है और ट्राई करूंगा एनालिसिस शॉर्ट रखूं, मतलब समझाऊं सब कुछ। 2019 5 साल पुरानी कंपनी है, सिग्नोरिया क्रिएशन लिमिटेड मैन्युफैक्चर्स, खुद की मैन्युफैक्चरिंग भी है एंड सेल्स, और खुद भी सेल करते हैं women's clothing such as kurtis, pants, tops, coat sets, dupattas, gowns वगैरह। ठीक है, खुद की मैन्युफैक्चरिंग है, मतलब इन हाउस ही मैन्युफैक्चर करते हैं और खुद ही अपने थ्रू बेचते हैं। The company has 2 manufacturing unit, कहां कहां पर है, एक मानसरोवर में और संगनेर में है, जयपुर और राजस्थान में हो गया। और द कंपनी एक्वायर्ड 501 स्क्वायर मीटर प्लॉट, ठीक है, रिको इंडस्ट्रियल एरिया में इन्होंने एक एक्वायर करा था, ठीक है, पूरा पूरा मतलब पिन बॉक्स नंबर के साथ दिया। The existing garment manufacturing facility which is under construction, ठीक है, जो ऑलरेडी एक था उसके पास में एक और लैंड ले लिया। The total operation capacity of the factory for the financial year is 4 lakh pieces of quality garments, ठीक है, अब 4 लाख तक एक यूनिट्स बना सकते हैं पूरे साल में, पूरे साल का बता रखा है। The Signoria has 153 employees including 45 तो परमानेंट हो गए, बाकी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे हो गए। कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे मतलब जहां पर इन्होंने अपनी बाकी सर्विसेज को आउटसोर्स कर रखा है उस तरीके से कॉन्ट्रैक्ट बेसिस, मान लो सिक्योरिटी गार्ड हो गया या फिर प्यून हो गया, उनको कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे डालते हैं।
ठीक है, जैसे कि यहां पर लिख भी रखा है in the departments of accounting, finance, compliance, marketing, logistics वगैरह वगैरह इन्होंने डाल रखा है। तो देखो सबसे पहली बात, business model kind of unorganised sector है। कितने लोग हैं जो खुद कपड़े बनाते हैं, बेचते हैं, सबसे पहली चीज तो ये, बाकी तो फाइनेंशियल से पता लग जाएगा, ठीक है। और उससे भी मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है कि प्रोडक्शन सिर्फ 4 लाख यूनिट तक का ही है एक साल का। ये तो कैपेसिटी है, आप फुल कैपेसिटी पे तो काम नहीं कर रहे, आप बना रहे होगे 50% 60%, उसमें से बिक कितना रहा है, आपने सपोज करते हैं 4 लाख है, आपने बनाया 50% कैपेसिटी पर, मान लेते हैं 2.5 लाख 3 लाख मान लेते हैं, चलो उसमें से बिक कितना रहा है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और उससे भी मोस्ट इंपॉर्टेंट वापस कितना आ रहा है, रिटर्न सेल्स कितनी है, मतलब एक्चुअल सेल्स तो वही हुई आपकी। इंपॉर्टेंट डेट्स पे नजर मारेंगे जरा एक बार जल्दी से, क्योंकि उस डेट में और भी आईपीओज आ रहे हैं। तो 12 तारीख को ओपन होगा, 14 तारीख तक ये रहने वाला है, यानी 3 दिन हो गया मेरे पास। 15 तारीख को अलॉटमेंट पता चलेगी, सैटरडे संडे आ गया तो 18 तारीख को पता चलेगा भाई शेयर्स किस किस को मिले, किस किस को रिफंड आया, और 19 तारीख को लिस्टिंग होगी। अगेन 7 दिन का ब्रैकेट बन गया, जो हमने पहले भी देखा था। अगर मैं पहले भी जाऊं तो आप यहां पर ध्यान से देखोगे, रॉयल सेंस भी 12 से 14 आ रहा है, प्रथम ईपीसी 11 से 13, तो इसका पैसा इसके लिए यूज नहीं हो पाएगा। पुणे ई स्टॉकिंग का भी प्रोबेबली शायद एक बारी को यूज हो जाए अगर टाइम पर अनब्लॉक हो जाता है, क्योंकि 12 तारीख है तो 13 या 14 तक भी हो जाता है, तो एक बारी को मैं यहां पर यूज कर पाऊंगा। वापस आते हैं जरा इंपॉर्टेंट डेट्स के बाद, जरा प्राइस बैंड पे तो नजर मारे कि भाई कितना रुपया मांग रहे हो। प्राइस वैल्यू 10, 61 टू 65, 2000 शेयर का लॉट है। अब कई लोगों ने लास्ट वीडियो में पूछा कि सेम डेट पे सेल कर सकते हैं, डेफिनेटली कर सकते हो। नंबर 2, किस दिन ओपन होगा, किस दिन सेल करने के लिए अलाउ होगा, जिस दिन लिस्ट हो रहा है उस दिन ही सेल करने के लिए अलाउड होगा। रिटेल वालों को, एच एन आई वालों को कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिंदास सेल करो, आपकी चीज है। हाँ, 90% आपको लिक्विडिटी मिलेगी, बट, बट 10% हो सकता है लिक्विडिटी ना मिले। ये चीज मैं पहले क्लियर कर देता हूं। कई लोग क्या करते हैं, वीडियो बनाए जा रहे हैं, बनाए जा रहे हैं, एसएमई में यूफोरिया हो रहा है, क्यों 100% गेन, 200% गेन, तीन सौ, तीन सौ परसेंट गेन्स पे है, तो वो वीडियो बना रहे हैं, बट वो पूरी चीज नहीं बता रहे। क्या नहीं बता रहे, 10% चांस है कि लिक्विडिटी ना मिले, मतलब ओपन हुआ और लोअर सर्किट पर लग जाए, एक दो दिन लोअर सर्किट पर टकराए, तो ये चीज का ध्यान रखना, ये चीज का ध्यान रखना। कितने रुपए, सिर्फ 9 करोड़ रुपए मांग रहे हैं, 9.28 टू बी प्रिसाइज, और पूरा का पूरा 100% जो है वो फ्रेश इशू है, तो ये तो अच्छी बात है। बट 9 करोड़ रुपए देखते किस लिए यूज करने वाले हैं, आगे चल के पता चलेगा ये तो। अब आते हैं नेक्स्ट पे, उस 9 करोड़ में भी 50% तो इन्होंने क्यूआईबी के लिए रख दिया, रिटेल वालों के लिए 35% रख दिया, एचएनआई वालों के लिए सिर्फ 15% है। अब 9 करोड़ में 4.5 करोड़ तो ये क्यूआईबी वाले ले गए, म्यूचुअल फंड, एंकर इन्वेस्टर, और 4.5 करोड़ में होने वाली है असली लड़ाई, असली लड़ाई यहां पर होने वाली है। एक लॉट कितने का है जी, एक लॉट है 1,30,000 रुपए का, 2 लाख से ऊपर एप्लीकेशन ऑटोमेटिकली जाएगी तो एचएनआई में चली जाएगी, तो 1,30,000 का एक लॉट है, ये ध्यान रखना एसएमई बोर्ड में जो 15,000 का रहता है। ठीक है, नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं जरा, पोस्ट होल्डिंग नहीं लिखी हुई, ठीक है, फाइनेंशियल्स चलिए जी, full year, full year, full year, full year, ठीक है। ओ sorry, half year, sorry sorry sorry, cold की वजह से दिमाग कहीं और ही चल रहा है। हाफ ईयर एसेट्स की बात करूं तो रुपीज इन लैक्स 5 करोड़ के एसेट्स थे, डबल हो गए ऑलमोस्ट 9.5 करोड़ 10 करोड़ हो गए, डबल से भी ज्यादा जंप आया, 23 करोड़ के एसेट हुए और अब की बार से 10% जंप आया, 26 करोड़ के एसेट्स हो गए। तो 5 से 26, 5 गुना एसेट्स हुए 2.5 साल में, ये तो अच्छी बात है। बट रेवेन्यू देखें जरा, तो यहाँ 5 करोड़ की थी, ऑलमोस्ट फुल कैपेसिटी पे था, 5 का होगा 11, ये भी अच्छी ग्रोथ है, 11 का हो गया 19, अच्छी ग्रोथ, और अब सिर्फ 6 रह गया। अब देखो यहाँ पर क्या क्या एक इनपुट लिया जाएगा फैक्टर इनका। पहली बात तो हाफ ईयर है तो भी आप कहोगे 6 का 12 हो गया, बट मोस्ट इंपॉर्टेंट है सीजन। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है, ये सितंबर तक है। अक्टूबर नवंबर में जब दिवाली आएगी, न्यू ईयर आएगा, राइट, लोग कपड़े लेने के लिए भागेंगे कि भाई शॉपिंग करते हैं, शॉपिंग करते हैं, फेस्टिवल सीजन है, तब इनकी सेल्स बढ़ेगी। तो मान लेता हूं 6 का ट्रिपल भी हो जाएगा, तो चलो तो भी 18 हो गया, इन लाइन है, ग्रोथ ज्यादा नहीं है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 32 लाख का प्रॉफिट है, सिर्फ पांच, पांच, छह परसेंट मार्जिन मान के चलते हैं, छह परसेंट के आसपास यहां पर कंपनी मार्जिन पे काम कर रही थी, ठीक है। फिर उसके बाद अगर नेक्स्ट पार्ट की बात करी जाए तो यहां पर हो गया 11 के आसपास, तो 11 से हो गया 67, अभी भी ऑलमोस्ट 6% के आसपास का मार्जिन है। 19 करोड़ की सेल्स पे 2 करोड़ का प्रॉफिट आया, अब की बार मार्जिन 10% से जंप करके 11% पे चला गया, तो मार्जिन पे ग्रोथ है, और वापस से 10% आ गया, तो मार्जिन तो इन्होंने पास ऑन करे हैं, मतलब अपने जो प्रोडक्ट्स का प्राइस था वो बढ़ा दिया। इन्होंने कहा भैया जो पहले फॉर एग्जांपल मान लेते हैं हम एक टॉप बेचते थे 500 रुपए का, मैन्युफैक्चर करते थे 400 रुपए का, अब हम उसको देंगे 550 रुपए में, और हमारी जो लागत बढ़ी है वो 450 से 460, 475 तक ही गई है। रिजर्व्स और बोरोइंग्स मोस्ट इंपॉर्टेंट ये रहता है, क्योंकि ये छोटी-छोटी कंपनीज है तो इन पर बर्डन ज्यादा रहता है फाइनेंस का, बोरोइंग्स का। 33 लाख रुपए का सिर्फ एक रिजर्व था, ट्रिपल हो गया 100, 4 गुना हो गया 472, 472, और अब की बार थोड़ा सा बढ़ा, बट हाफ ईयर है, ठीक है, समझ आता है। बट बोरोइंग्स देख लें जरा, 2 करोड़ की बोरोइंग, 3 करोड़ की बोरोइंग, 10 करोड़ की बोरोइंग, 12 करोड़ की बोरोइंग, जरा यहां से यहां तक देखो तो 6 गुना हो गया। एसेट्स 5 गुना हुए थे, बोरोइंग्स 6 गुना हो गई। ये एक थोड़ी सी प्रॉब्लमेटिक थिंग है। यहां पे कंपनी को बोरोइंग्स डेफिनेटली कम करनी पड़ेगी। क्यों? 9 करोड़ भी उठाओगे तो हो जाएगा इक्विटी के पार्ट में, रिजर्व्स के पार्ट में, बोरोइंग्स अभी भी है जिस पर आप इंटरेस्ट पे करते जा रहे हो। नेक्स्ट की values, return on equity 10%, return on capital employed 7, because of debt कम हो गया। फिर प्राइस टू बुक वैल्यू 1.1, ये अट्रैक्टिव है, ये अट्रैक्टिव है। पैट मार्जिन 10% जो ऑलरेडी हम लोगों ने कैलकुलेट कर लिया। किस किस लिए पैसा उठा रहे हो जरा वो भी देख लें। फंडिंग वर्किंग कैपिटल, मतलब इसमें भी ये बोल रहे हैं कि भाई हम डेट वगैरह कुछ पे नहीं करेंगे, नहीं करेंगे। 9 करोड़ रुपए कंपनी उठा रही है जिसमें से 65 का प्राइस बैंड है। अब आ जाते हैं जरा ओवर सब्सक्रिप्शन और लिस्टिंग गेन पर।
2000 multiply by 69.2 CR wants to raise over subscription listing gain. चलिए जी, सेक्टर एवरग्रीन सेक्टर है, शॉपिंग चलती रहेगी चलती रहेगी, जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ रही है तो कपड़े वगैरह तो चाहिए, जैसे जैसे रोटी कपड़ा मकान की बात कर लेता हूँ। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्राइस बैंड की बात करूं तो हाँ, ज्यादा ओवर वैल्यूड नहीं नजर आ रहा, one two one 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 is two times के प्राइस बुक वैल्यू पे नजर आ रहा है, बट हाँ डेफिनेटली कंपनी को बोरोइंग्स पे काम करना पड़ेगा। अब अब बात कर लेते हैं अपनी, डेफिनेटली अप्लाई करने वाले हैं, सेक्टर अच्छा है, फाइनेंस अच्छा है, मार्जिन जो पास ऑन करें ना मुझे वो बहुत अट्रैक्टिव लग रहा है। सिर्फ एक जो चीज खटकी दैट इज बोरिंग, जो हम लोग ऑलरेडी एक दो बार बात कर चुके हैं। मेरे हिसाब से यहां पे जो ओवर सब्सक्रिप्शन जाएगा, क्योंकि बहुत छोटा IPO 9.2 करोड़ के आसपास, तो ये ओवर सब्सक्रिप्शन जाएगा 200 टाइम्स के आसपास, 200 गुना के आसपास ओवर सब्सक्रिप्शन जा सकता है, इसलिए अलॉटमेंट के चांसेस कम होंगे। अब अलॉटमेंट के चांसेस कम होंगे और जितना ओवर सब्सक्रिप्शन उतने लिस्टिंग गेन अच्छे, उतने लिस्टिंग गेन अच्छे, क्योंकि डिमांड है। तो मेरे हिसाब से यहां पर 100% टू 125% लिस्टिंग गेन भी देखे जा सकते हैं, क्योंकि बहुत छोटा सा IPO है। हमारा कर्तव्य अप्लाई करना, 3 दिन के लिए पैसा ब्लॉक कर देते हैं, अलॉटमेंट मिल जाती है, बल्ले बल्ले पार्टी करेंगे, अलॉटमेंट नहीं मिलती है कोई प्रॉब्लम नहीं है यार, दूसरा IPO आएगा, तीसरा IPO आएगा, चौथा IPO आएगा, किसी ना किसी बॉल पे तो रन मारूंगा, किसी ना किसी बॉल पे तो सिक्स मारूंगा, जब तक पिच पे टिका हुआ हूं IPO अप्लाई करता रहूंगा। ये तो Signoria SME IPO के डिटेल्ड एनालिसिस। वीडियो पसंद आया हो share with your friends, like and subscribe. Thank you for watching the video, lots of love.